भारी रक्तस्राव के लिए प्राथमिक उपचार। जलने के फपोले को गर्मी के कारण त्वचा को हुए नुकसान के रूप में परिभाषित किया जाता है। दोनों का उपचार समान है। जलना शुष्क गर्मी के कारण होता है, उदाहरण के लिए लोहे या आग से। जलने का फफोला कुछ गीली चीज़ के कारण होता है, उदाहरण के लिए गर्म पानी या भाप। मामूली जलने के लिए प्राथमिक उपचार। त्वचा से चिपके कपड़े को छोड़कर जले हुए क्षेत्र से कपड़ा हटा दें। दर्द कम होने तक जले पर ठंडा यानी शीतल नहीं, पानी डालें। हल्के से एक पट्टी या साफ़ मुलायम कपड़ा या तौलिया लगाएँ। जले पर कोई मलहम, मक्खन ना लगाएँ या अन्य उपचार ना करें। किसी भी फफोले यानी बुलबुले जैसी संरचना को फोड़े नहीं। अधिक जले के लिए प्राथमिक उपचार। अधिक जले के लिए अस्पताल में तत्काल चिकित्सीय देखभाल की आवश्यकता होती है। यदि आप जलने से पीड़ित व्यक्ति को सुरक्षित रूप से नहीं पहुँचा सकते हैं तो एंबुलेंस बुलाएँ। त्वचा से चिपके कपड़े को छोड़कर जले हुए क्षेत्र से कपड़ा हटा दें। जले हुए क्षेत्र को दबाव और घर्षण से बचाएँ और मोटा, साफ़, सूखा सूती कपड़ा लपेट दें। यदि जला हुआ क्षेत्र बड़ा है तो साफ़ चादर का उपयोग करें। शरीर के जले हुए हिस्से को हृदय के स्तर से ऊपर उठाएँ। लू लगने के लिए प्राथमिक उपचार। तुरंत गर्म स्थितियों से दूर छाया वाले क्षेत्र या अधिक ठंडे स्थान में ले जाएँ। अत्यधिक या अनावश्यक कपड़ों को हटा दें। प्रभावित व्यक्ति को पंखा करें। यदि उपलब्ध हो तो ठंडे पानी में व्यक्ति को डाल दें, नहीं तो ठंडे पानी का छिड़काव करें और कान, गर्दन, माथे, कमर और पीठ के क्षेत्र में गीले कपड़े या बर्फ़ का टुकड़ा फेरना शुरू कर दें। यदि पीड़ित पानी पी सकता है तो उसे ठंडा पानी, जूस या कोई भी स्पोर्ट्स ड्रिंक पिलाएँ। आराम। कुत्ते के काटने पर प्राथमिक उपचार। रक्तस्राव रोकने के लिए कुत्ते के काटने की चोट वाली जगह पर साफ़ कपड़ा या तौलिया रखें। काटे हुए स्थान को साबुन और पानी से धोएँ। घाव पर साफ़ पट्टी रखें।
चोटिल क्षेत्र ऊपर उठाएँ। संक्रमण से बचाव के लिए रोज काटे हुए स्थान पर एंटीबायोटिक्स लगाएँ। सांप काटने पर प्राथमिक उपचार। यदि आपको सांप के काटने का संदेह है, शांत रहें और सांप के हमले की दूरी से परे हट जाएँ। आभूषण और तंग कपड़े निकाल दें, क्योंकि सूजन होने पर इनसे नुकसान पहुँच सकता है। अपने आप को यदि संभव हो तो ऐसी स्थिति में रखें ताकि काटने का स्थान आपके हृदय के स्तर पर या नीचे हो। घाव को साफ करें, लेकिन इसे बहते पानी के नीचे न रखें। इसे साफ सूखी पट्टी से ढक दें। पारंपरिक प्राथमिक चिकित्सा विधियों, हर्बल दवाओं और प्राथमिक चिकित्सा के अन्य अप्रमाणिक या असुरक्षित रूपों से बचें। जितनी जल्दी संभव हो सके व्यक्ति को अस्पताल ले जाएँ।